Hello friends, welcome to Dronacharya Education. Friends, आज हम डिस्कस करेंगे CUET BEd Entrance के लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो दोस्तों, वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। यदि फ्रेंड्स आप चैनल पर नहीं हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए एंड आपके फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करिए। तो चलिए दोस्तों, आज का इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर जो कि आपका फर्स्ट क्वेश्चन होगा मैथमेटिक्स का होगा। तो लिस्ट वन में जो कि operation of union and list में जो कि लॉ यहाँ पर आपका रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखें तो A union B equal to B union A, ये जो कि आपका रहेगा ये कम्यूटेटिव लॉ यहाँ पर होता है, क्रम विनिमय नियम जो कि ये होगा, ठीक है। तो ए का हो गया आपका टू, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन में देख सकते हो, और ए का टू जो कि यहाँ पर आपका ओनली फर्स्ट ऑप्शन में ही है दोस्तों। तो बी का वन होगा, तो इस ये जो कि आपका रहेगा ये एसोसिएटिव लॉ होगा, एंड सी जो कि रहेगा ये सी का था जो कि लॉ ऑफ आइडेम्पोटेंट, ठीक है। नेक्स्ट आपका रहेगा डी का जो कि ये लॉ ऑफ आइडेंटिटी होगा, ठीक। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, if three numbers are in the ratio one is to two is to five and sum of their square is one twenty, find the number, ठीक है। तो यहाँ पर हम उसका जो कि स्क्वायर लेंगे, तो रेशियो में यहाँ पर आपका दिया गया है, इसको हम एक्स ले लेते हैं, इसका स्क्वायर हो गया, प्लस टू का टू एक्स हम लेंगे तो इसका हो जाएगा four x square, and five का जो कि फाइव एक्स लेंगे तो क्या होगा ट्वेंटी फाइव एक्स स्क्वायर होगा, और इसका वैल्यू जो कि आपका दिया गया है वन हंड्रेड ट्वेंटी, ठीक है। तो यहाँ पर हम सबको ऐड कर लेंगे तो क्या होगा, ये थर्टी एक्स स्क्वायर हो जाएगा, तो thirty x square equal to हो जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी, ठीक। तो यहाँ पर थर्टी से ये कट जाएगा फोर के साथ, और एक्स स्क्वायर का वैल्यू यहाँ पर आपका आ जाएगा फोर, तो एक्स का जो कि यहाँ पर आपका आ जाएगा टू, तो एक्स टू है तो यहाँ पर आपका नंबर क्या क्या होगा, टू होगा, उसके बाद टू एक्स जो कि है फोर होगा, एंड फाइव एक्स जो कि यहाँ पर आपका लिए है हम तो टेन होगा, तो टू फोर टेन जो कि ये आपका राइट आंसर आ जाएगा। तो ऑप्शन में यहाँ पर आप देख सकते हो कि ऑप्शन नंबर टू जो कि रहेगा two four ten. So next है, find in how many years will a sum double itself when given on five percent simple interest. कितने वर्ष में एक राशि फाइव परसेंट के साधारण ब्याज पर दुगनी हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखें तो मान लीजिए यहाँ पर आपका पी जो कि सम था ये हो गया टू पी, तो ये कितने परसेंट बढ़ रहा है, डबल हो रहा है उसका। तो यहाँ पर हम देखें तो दोस्तों ये पी से जो कि टू पी हो रहा है तो पी ज़्यादा हो रहा है, किससे ज़्यादा, पी से ज़्यादा हो रहा है। तो इसमें हम देख लेते हैं हंड्रेड मल्टीप्लाई कर लेंगे तो ये आपका आ जाएगा हंड्रेड परसेंट जो कि इंक्रीज हो रहा है, डबल मीन्स हंड्रेड परसेंट इंक्रीज हो रहा है हो रहा है। तो यहाँ पर आपका फाइव परसेंट सिंपल इंटरेस्ट, तो यहाँ पर जो भी आपका परसेंटेज दिया गया इसमें आपको डिवाइड कर लेना है फाइव परसेंट, तो यहाँ पर आपका आ जाएगा जो कि ये ट्वेंटी, तो ट्वेंटी ईयर में जो कि ये उसका डबल होगा, ठीक है। तो इसका जो कि आपका सही आंसर हो जाएगा ट्वेंटी ईयर्स, ओके। तो यहाँ पर जो कि आपको पूछा जाएगा कि किसी भी समझो कि डबल हो रहा है मान लीजिए ट्वेंटी ईयर में डबल हो रहा है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि कितने परसेंट से ये ज़्यादा, कितने परसेंट से जो कि ये बढ़ रहा है, आपको ऐसे पूछा जाए तो आपको क्या करना है, तो उसके हिसाब से होगा। जैसे कि यहाँ पर पी से टू पी हो रहा है तो कितना परसेंट ये बढ़ रहा है, हंड्रेड परसेंट बढ़ रहा है, तो इसी ट्वेंटी ईयर को जो कि यहाँ पर आपको डिवाइड कर लेना है, तो ये आपका आ जाएगा फाइव परसेंट से ये बढ़ रहा है, ठीक है। तो इसका उल्टा होगा, ठीक है। जो भी यहाँ पर आपका जितना परसेंट से ये बढ़ रहा है उसको जो कि आपको ईयर से डिवाइड कर लेना है, या फिर जो भी आपका रेट दिया होगा उससे आपको डिवाइड कर लेना है, तो ये आपका आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपका परसेंट, यहाँ पर आपका रेट दिया गया तो आपका ईयर आ जाएगा, आपको ईयर दिया होगा तो आपका रेट आ जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को चलिए देखते हैं। सो नेक्स्ट है यहाँ पर जो कि आपका एसर्शन और रीजन जो कि क्वेश्चन है, तो यहाँ पर हम देखें तो एसर्शन में जो कि लिखा गया है if integer three is odd then its square g is also odd. तो मान लीजिए एक यहाँ पर हम लेते हैं एक इंटीजर जो कि थ्री है, इसका जो कि स्क्वायर क्या होगा, नाइन होगा, जो कि एक ऑड नंबर है। तो यहाँ पर आपका असर्शन जो कि ए जो कि यहाँ पर आपका बिल्कुल सही है। यहाँ पर हम देखें तो रीज़न जो कि रहेगा if any number n is odd then its square n square is necessary odd, is not necessary odd. So next है, नेक्स्ट जो कि यहाँ पर आपका रहेगा एसर्शन और रीजन से जो कि क्वेश्चन है। तो यहाँ पर हम देखें तो एसर्शन ए जो कि रहेगा if integer three is odd then its square g is also odd. तो एक जो कि यहाँ पर आपका इंटीजर जो कि थ्री है जो कि एक ऑड नंबर है, इसका जो कि स्क्वायर हम लेंगे तो नाइन होगा, तो ये भी एक ऑड नंबर है। तो एसर्शन जो कि यहाँ पर आपका इस स्टेटमेंट सही है। रीज़न यहाँ पर हम देखें तो इफ़ एनी नंबर एन, किसी भी एक नंबर मान लीजिए एन है जो कि ऑड नंबर है, देन इट्स स्क्वायर जो कि एन स्क्वायर जो भी होगा यहाँ पर हम जो लिए है ये इज़ नॉट नेसेसरी ऑड. तो यहाँ पर हम देखें तो ये नेसेसरी नहीं है कि ये ऑड ही होगा, तो ये रीज़न जो कि ये सही है कि गलत है। तो दूसरे एग्जाम्पल यहाँ पर हम लेते हैं, जैसे कि मान लीजिए फाइव है, फाइव एक ऑड नंबर है, इसका जो कि स्क्वायर लेंगे तो ट्वेंटी फाइव होगा, तो ट्वेंटी फाइव भी एक ऑड नंबर है। और एक लेते हैं जैसे कि यहाँ पर आपका सेवन हो गया, तो इसका जो कि स्क्वायर होगा फोर्टी नाइन, तो ये भी एक ऑड नंबर है, तो ये एक ऑड नंबर ही हो रहा है। तो यहाँ पर जो कि आपका लिखा गया नॉट नेसेसरी ऑड लिखा है, तो ये रीज़न जो कि गलत है दोस्तों। तो यहाँ पर आपका सही आंसर क्या होगा, देखिए यहाँ पर हम ये जो कि आपका सही है ये गलत है, तो यहाँ पर आपका A is correct but R is not correct, ये आपका सही आंसर होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर थ्री जो कि यहाँ पर आपका सही होगा, ठीक। नेक्स्ट, सो नेक्स्ट जो कि यहाँ पर आपका एसर्शन और रीजन से ही और एक क्वेश्चन होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखें तो two plus two equals four, two plus two जो कि ये फोर होगा, तो ये तो सही, बिल्कुल सही है। रीजन जो कि रहेगा the sum of two positive integer is a positive integer. किसी दो पॉजिटिव इंटीजर जैसे कि फाइव प्लस फाइव ऐसे हम लेंगे तो लेंगे तो लेंगे। सो नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि रहेगा एसर्शन और रीजन से ही होगा। यहाँ पर आपका एसर्शन में जो कि रहेगा two plus two equals four, two plus two जो कि ये फोर है, तो ये स्टेटमेंट तो बिल्कुल सही है जो कि एसर्शन में जो भी है। रीजन यहाँ पर हम देखें तो the sum of two positive integers is a positive integer. किसी दो पॉजिटिव इंटीजर को जब हम ऐड करेंगे, सम करेंगे उसका, तो एक पॉजिटिव इंटीजर ही आएगा। तो और यहाँ पर हम एग्जाम्पल ले लेते हैं जैसे कि five plus five equal to ten जो कि एक पॉजिटिव इंटीजर है। सिक्स प्लस सिक्स यहाँ पर लेंगे तो ट्वेल्व होगा, तो ये भी एक पॉजिटिव इंटीजर जो कि होगा। तो दोस्तों दोनों जो कि यहाँ पर आपका सही है, तो यहाँ पर हम क्या आंसर लेंगे, both A and B are correct and R is the correct explanation of A. R जो कि रहेगा करेक्ट एक्सप्लेनेशन है ए का, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर वन जो कि यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, सो नेक्स्ट जो कि रहेगा what is the distance between points, point जो कि रहेगा P one minus two four and Q four minus two one in a three D plane. तो थ्री डी प्लान में जो कि यहाँ पर आपका इसका जो कि आपका डिस्टेंस पूछा गया है, ठीक है। तो इसका जो कि फार्मूला रहेगा पी क्यू जो कि डिस्टेंस यहाँ पर आपको आ, निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपका फार्मूला जो कि रहेगा x two minus x one का whole square plus y two minus y one का whole square plus z two minus z one का होल स्क्वायर यहाँ पर आपका होगा, और उसका जो कि रूट ओवर जो कि यहाँ पर आपको लेना है। तो ये फार्मूला जो कि यहाँ पर आपका यूज होगा। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर आपको क्या यहाँ पर पुट करना है, जैसे कि एक्स टू कि फोर माइनस वन का स्क्वायर हो गया, उसके बाद देखिए माइनस टू यहाँ पर आपका माइनस अब माइनस टू तो प्लस टू होगा, इसका स्क्वायर लेंगे। उसके बाद फोर माइनस वन का होल स्क्वायर, तो इसका जो कि रूट ओवर आपको लेना है। तो यहाँ पर हम इसको मिटा देते हैं तो ठीक है। तो फोर माइनस वन का क्या होगा, थ्री का स्क्वायर नाइन प्लस ये आपका जीरो हो जाएगा ये टर्म, फोर माइनस वन जो कि यहाँ पर आपका रहेगा ये आपका थ्री तो नाइन, तो यहाँ पर आपका रूट ओवर एटीन जो कि है, ठीक है। तो इसका हम तोड़ेंगे क्या होगा, नाइन इंटू टू करेंगे, ठीक है। इसका रूट तो नाइन का जो कि यहाँ पर आपका रूट आएगा थ्री है, थ्री रूट टू, ठीक है। तो इसका जो कि डिस्टेंस जो कि यहाँ पर आपका आ जाएगा थ्री रूट टू। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर थ्री जो कि यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, option number three, three root two यहाँ पर आपका होगा, ठीक है। नेक्स्ट, सो नेक्स्ट है the ratio of length and breadth of a rectangle is four is to one and its area is sixty four centimetre square, then what will be the value of length and breadth of the rectangle. तो यहाँ पर जो कि आपका एक मेंसुरेशन से क्वेश्चन है, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखें तो लेंथ एंड ब्रेथ एक रेक्टेंगल होगा, इसका जो कि रेशियो आपका दिया गया है, लेंथ का रेशियो जो कि है फोर एक्स है और इसका जो कि एक्स है, ठीक है। तो इसका जो कि एरिया जो कि यहाँ पर आपको निकालना है जो कि सिक्सटी पर दिया गया है, तो यहाँ पर हम देखेंगे फोर एक्स मल्टीप्लाई एक्स करेंगे, लेंथ इंटू ब्रेथ होगा, तो ये होगा सिक्सटी फोर। तो यहाँ पर आपका फोर एक्स स्क्वायर यहाँ पर इक्वल टू सिक्सटी फोर होगा, तो फोर से यहाँ पर आपका सिक्सटीन ये हो जाएगा, तो एक्स स्क्वायर का वैल्यू यहाँ पर आपका आ जाएगा सिक्सटीन, तो एक्स का वैल्यू जो कि आ जाएगा फोर, ठीक है। तो यहाँ पर आपका लेंथ कितना होगा, फोर इंटू फोर होगा तो सिक्सटीन होगा, और ब्रेथ जो कि होगा फोर होगा, तो सिक्सटीन होगा लेंथ एंड फोर होगा ब्रेथ। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन देख सकते हो लेंथ एंड ब्रेथ जो कि यहाँ पर आपका पूछा गया है sixteen centimetre and four centimetre, यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर फोर जो कि यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, सो नेक्स्ट है what is the median of a given data. यहाँ पर जो कि आपको डाटा दिया गया है इसका जो कि आपको मीडियन निकालना है। तो मीडियन निकालने के लिए फ्रेंड्स आपको पहले इसको जो कि आपको इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम पहले ज़ीरो लिखेंगे, two three four five eight and thirteen है, ठीक है। तो इसका जो कि फार्मूला होगा मीडियन का, यहाँ पर देखिए नंबर कितना है, one two three four five six seven, seven यहाँ पर आपका नंबर्स है। तो इसका जो कि ऑड नंबर है, तो ऑड जो भी होगा इसका मीडियन क्या होगा दोस्तों, N plus one divide by two. तो एन जो कि नंबर अब यहाँ पर आपका जो कि नंबर यहाँ पर आपका है कितने नंबर है, सेवन, तो seven plus one divided by two करेंगे तो यहाँ पर आपका एट बाई टू जो कि फोर, तो फोर्थ नंबर जो कि टर्म होगा यहाँ पर इसका मीडियन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका फोर्थ नंबर टर्म क्या है, फोर है, ठीक है। तो वन टू थ्री फोर, तो यहाँ पर आपका फोर जो कि है इसका मीडियन हो जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर सही आंसर होगा। सो नेक्स्ट है which response is right for the given Venn diagram. तो इसमें आपका जो कि रहेगा ये वेन डायग्राम में कौन सा जो कि ऑप्शन जो कि यहाँ पर आपका सही होगा। ओके, तो यहाँ पर हम देखें तो दोस्तों ये आपका जो कि रहेगा ये इस तरीके से जो कि यहाँ पर आपका है, तो ये पर्सन जो कि यहाँ पर शेडेड है, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखें तो इसका जो कि सही आंसर होगा, मान लीजिए ए, ए है और सी है, तो ए इंटरसेक्शन सी जो कि इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर वन है यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट, सो नेक्स्ट होगा, यहाँ पर जो कि एक फार्मूला दिया गया है दोस्तों, ये फार्मूला जो कि कौन सा थ्योरम का है यहाँ पर आप देख सकते हो। इसका राइट आंसर रहेगा जो कि मीन वैल्यू थ्योरम, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट, सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, who had coined the concept of body mass index. Body mass index का जो कि कंसेप्ट है ये किसके द्वारा जो कि ये रचना की गई थी, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखें तो इसका जो कि सही आंसर रहेगा एडल्ट क्विटलेट, एडल्ट क्विटलेट जो कि इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू, ठीक है। इनके द्वारा जो कि ये कंसेप्ट जो कि है दिया गया था बॉडी मास इंडेक्स का जो कि कंसेप्ट रहेगा। नेक्स्ट है the song हमको मन की शक्ति देना popularly sung in morning assembly in school was written by. ये जो कि सॉन्ग रहेगा हमको मन की शक्ति देना, ये सॉन्ग जो कि है किसके द्वारा जो कि लिखा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर जो कि ऑप्शन देख सकते हो, इसका जो कि सही आंसर होगा फ्रेंड्स ये गुलजर, ठीक है, गुलजर जो कि इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है national programme of nutritional support of primary education was launched in 1995 under the which cooked mid day meal were to be introduced in all government and government aided primary school. However, it become possible. तो यहाँ पर हम देखें तो मिड डे मील जो कि है 1995 में जो कि ये लॉन्च हुआ था ये स्कीम। तो यहाँ पर जो कि ये कब से जो कि ये स्टार्ट हुआ सारा स्कूल में, यहाँ पर हम देखें तो इसका जो कि सही आंसर होगा दोस्तों after the Supreme Court judgment given in 2001। 2001 में जो कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो भी जजमेंट आया उसके बाद जो कि ये पॉसिबल हो पाया सारा चीज़, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर वन जो कि यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in a comprehensive school health programme mid day meal and medical checkups must be included and health education must address the age specific concern, exam specific concern या फिर community specific concern, state specific concern. तो यहाँ पर जो कि कम्प्रिहेंसिव स्कूल जो कि रहेगा, यहाँ पर सारा चीज़ को यहाँ पर जैसे कि ध्यान रखना पड़ेगा। हेल्थ प्रोग्राम हो गया, mid day meal, medical checkups, तो ये किस बेसिस से जो कि ये होगा। तो यहाँ पर हम देखें तो इसका जो कि सही आंसर होगा एज स्पेसिफिक कंसर्न, ठीक है। ऑप्शन नंबर वन जो कि यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है it is important for the teacher to understand that dash is a biological, economical, economic, social and political factor, is a multi dimensional concept and is shaded by mortality, curriculum, health, time table. तो यहाँ पर हम देखें तो दोस्तों ये आपका सही आंसर जो कि रहेगा ये हेल्थ, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, it is important for the teachers to know that N F H S S two thousand nineteen twenty data show that dash percent of childrens are underweight in India. तो यहाँ पर हम देखें तो इसका जो कि सही आंसर है थर्टी टू परसेंट है। शिक्षक के लिए यह जानना महत्वपूर्ण है कि एन एफ एस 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 के आंकड़े दर्शाते हैं कि भारत में डैश प्रतिशत बच्चे कम वजन की हैं। तो यहाँ पर आपका रहेगा थर्टी टू परसेंट जो कि इसका सही आंसर है, ठीक है। सो नेक्स्ट है an analysis of the mortality and nutritional indicator from the pre school, primary, secondary and senior secondary level so that under nutrition and dash majority of children in our country are the major health problem faced by. विद्यालय की पूर्व प्राथमिक, उच्च माध्यमिक और उच्चतर माध्यमिक स्तरों की मृत्यु संख्या दर और पोषण संबंधी संकेतक का विश्लेषण दर्शाता है कि हमारे देश में बच्चे, बच्चे द्वारा, अ, सामना की जाने वाली प्रमुख स्वास्थ्य समस्या अल्प पोषण और क्या है। तो यहाँ पर हम देखें तो अंडर न्यूट्रिशन एंड जो कि रहेगा कम्युनिकेबल डिजीज जो कि रहेगा संक्रामक रोग जो कि है सबसे मेजर प्रॉब्लम जो कि यहाँ पर रहेगा जो भी बच्चे यहाँ पर फेस कर रहे हैं हेल्थ प्रॉब्लम में, ठीक है। तो यहाँ पर communicable disease and under nutrition जो कि यहाँ पर आपका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the term craft is derive from Anglo Saxon word craft which means. तो क्राफ्ट का मीनिंग जो कि यहाँ पर क्या रहेगा, क्योंकि क्राफ्ट जो कि टर्म है ये एंग्लो सैक्सन वर्ड जो कि आया है, आ, जो कि क्राफ्ट वर्ड से, तो इसका मीनिंग क्या है दोस्तों? इसका जो कि राइट, राइट आंसर रहेगा स्ट्रेंथ एंड स्किल, शक्ति और कौशल जो कि इसका सही आंसर रहेगा, जो कि क्राफ्ट का यहाँ पर मीनिंग रहेगा, क्राफ्ट का मीनिंग जो कि यहाँ पर आपका रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है dance education is an area of interest because many scholars believe that dash dash. So next है dance education is an area of interest because many scholars believe that dance education promotes the aesthetic education of children which is important for the dash growth of students. नृत्य शिक्षा रुचि का एक क्षेत्र है क्योंकि अनेक विद्वानों का विश्वास है कि नृत्य की शिक्षा बच्चों की सौंदर्यपरक शिक्षा को प्रोत्साहित करती है, जो विद्वानों, अ, विद्यार्थियों के डैश विकास के लिए महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पर हम देखें तो डांस एजुकेशन जो कि है स्टूडेंट्स का जो कि कौन सा ग्रोथ में जो कि ये बहुत ही हेल्पफुल होगा, इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखें तो प्रैक्टिकल ग्रोथ, सोशल ग्रोथ या फिर कम्युनल ग्रोथ या फिर एकेडमिक ग्रोथ। तो दोस्तों यहाँ पर जो कि सही आंसर जो कि रहेगा ये एकेडमिक ग्रोथ जो कि यहाँ पर आपका सही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट।
सो नेक्स्ट है the song इतनी शक्ति हमें देना दाता popularly sung in morning assembly in school originally sung by which of the following singer in a film. तो यहाँ पर हम देखें तो एक सॉन्ग जो कि होगा जो कि स्कूल मॉर्निंग असेंबली में जो कि गाया जाता है, इतनी शक्ति हमें देना दाता। तो ये जो कि सॉन्ग जो कि किसके द्वारा जो कि गाया गया है फिल्म में, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखें तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर जो कि रहेगा ये पुष्पा पगधड़े जो कि इसका सही आंसर होगा, ठीक है, पुष्पा पगधड़े। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ऑप्शन नंबर थ्री जो कि यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। सो नेक्स्ट है both yoga and physical education should be regular part of the dash be seen as components of comprehensive school health program and must. Yoga and physical education जो कि है किसका जो कि एक रेगुलर पार्ट होना चाहिए, पेरेंट्स रिस्पॉन्सिबिलिटी, सोसाइटी रेस्पॉन्सिबिलिटी या फिर स्कूल टाइम टेबल या फिर चाइल्ड्स होम शेड्यूल। दोस्तों यहाँ पर जो कि सही आंसर जो कि रहेगा स्कूल टाइम टेबल का जो कि एक रेगुलर पार्ट होना चाहिए। योग और शारीरिक शिक्षा दोनों के नियमित भाग होने चाहिए और इन्हें व्यापक स्कूल स्वास्थ्य कार्यक्रम में अंगों की तरह देखा जाना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर स्कूल टाइम टेबल जो कि इसका सही आंसर होगा, स्कूल के समय सारणी में जो कि ये रेगुलर पार्ट होना चाहिए। ऑप्शन नंबर थ्री जो कि इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट है comprehensive school health programme should include medical care, health and physical education, clean school environment and dash. तो यहाँ पर हम देखें तो एक व्यापक स्कूल स्वास्थ्य कार्यक्रम में चिकित्सा देखभाल, स्वास्थ्य एवं शारीरिक शिक्षा, विद्यालय का स्वच्छ पर्यावरण और डैश शामिल है। तो यहाँ पर हम देखें तो parental health, teacher health, distribution of medicine या फिर स्कूल लंच। तो यहाँ पर हम देखें तो स्कूल से स्कूल का टर्म में यहाँ पर हम देखें तो इसका सही आंसर जो कि रहेगा स्कूल लंच जो कि इसका सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर फोर जो कि यहाँ पर शामिल होना चाहिए, स्कूल लंच भी यहाँ पर शामिल होना चाहिए, ठीक है, कंप्रीहेंसिव स्कूल हेल्थ प्रोग्राम में। नेक्स्ट, सो नेक्स्ट होगा it is important for the teachers to understand that health is a dash, it is shaped by biological, social, economic and political factor concept as. तो ये कंसेप्ट को हम क्या बोलेंगे दोस्तों, इसका सही आंसर रहेगा जो कि मल्टी डायमेंशनल, ठीक है। शिक्षकों को ये यह समझना महत्वपूर्ण है कि स्वास्थ्य एक डैश अवधारणा है क्योंकि इसे जैविक, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक कारकों द्वारा आकार दिया जाता है। तो यहाँ पर हम देखें तो स्वास्थ्य जो कि बहुआयामी अवधारणा है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर वन जो कि सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट है a shopkeeper needs to measure the purity of milk, which instrument he should use.
तो यहाँ पर हम देखें तो जो कि यहाँ पर रहेगा शॉपकीपर जो कि होगा, जो कि मिल्क का प्योरिटी मापने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट जो कि यूज करेगा उसको करना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखें तो इसका सही आंसर रहेगा जो कि लैक्टोमीटर, ऑप्शन नंबर टू जो कि इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आप बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट का यूजेस और इसका इन्वेंटर यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर हम ऐड कर दिए हैं, ठीक है। तो इसको आप देख सकते हो, ये पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड कर देंगे दोस्तों। ओके, सो नेक्स्ट है which is not a part of flower. Flower का कौन सा जो कि एक पार्ट नहीं है। यहाँ पर हम देखें तो इसका सही आंसर जो कि रहेगा ये प्लासेंटा। प्लासेंटा जो कि फ्लावर का जो कि एक पार्ट नहीं है। कैलिक्स जो कि है, कोरोला है, गाइनेशियम ये भी होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पार्ट्स ऑफ द फ्लावर जो कि यहाँ पर आप देख सकते हो, ये सारा जो कि पार्ट्स रहेगा फ्लावर का, ठीक। तो यहाँ पर आपका प्लासेंटा जो कि नहीं है, देख सकते हो। नेक्स्ट होगा non renewable energy source are. Non renewable energy source जो कि यहाँ पर क्या क्या है। नॉन रिन्यूएबल जो कि होगा दोस्तों, ये जो कि आप दोबारा इसको आप यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर हम देखें तो जो कि यहाँ पर आपका सही आंसर जो कि रहेगा नॉन रिन्यूएबल सोर्स जो कि यहाँ पर आपका रहेगा ये कोल है, उसके बाद ऑयल एंड नेचुरल गैस है, ठीक है। ये दोनों जो कि नॉन रिन्यूएबल में आ जाएगा, बाकी सब जो कि रिन्यूएबल होगा। तो यहाँ पर आपका ए एंड सी जो कि है, जो कि ऑप्शन नंबर थ्री में है, A and C option number three जो कि यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा, कोल, ऑयल, नेचुरल गैस, ठीक है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर जो कि लिस्ट वन है, लिस्ट टू को आपको मैच करना है। लिस्ट वन में रहेगा नेम ऑफ ऑर्गेनिज्म, लिस्ट में रहेगा क्रोमोजोम नंबर, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखें तो ह्यूमन बींग्स, ह्यूमन बींग्स का जो कि ट्वेंटी थ्री जो कि पेयर्स होगा, तो यहाँ पर ए का थर्ड होगा, तो ऑप्शन नंबर वन जो कि कट गया दोस्तों। हाउस फ्लाई, तो हाउस फ्लाई का यहाँ पर हम देखें तो ये आपका रहेगा सिक्स, तो बी का होगा वन, तो बी का वन यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर फोर में है दोस्तों। यहाँ पर मैच का यहाँ पर हम देखें तो जो कि सी का टू होगा जो कि टेन, ठीक है, जो कि सी का टू यहाँ पर आपका टेन रहेगा। नेक्स्ट आपका रहेगा राइस, राइस का जो कि आपका रहेगा ट्वेल्व, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी जो कि यहाँ पर आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है। तो यहाँ पर आपका देख सकते हो ऑप्शन नंबर फोर सही होगा। नेक्स्ट, सो नेक्स्ट है व्हाट इज फाजेंडा। फाजेंडा क्या है? फाजेंडा यहाँ पर हम देखें दोस्तों, इसका जो कि राइट आंसर रहेगा ये कॉफ़ी प्लांटेशन इन ब्राज़ील, ठीक है। ब्राज़ील में कॉफ़ी के पौधों की खेती जो कि होगा ये फाजेंडा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो फोटो यहाँ पर लगा दिए हैं हम फाजेंडा का। नेक्स्ट आपका रहेगा जो कि रेलवे जोन, इसका और भी क्वेश्चन जो कि आपका आया था, जो कि फर्स्ट शिफ्ट में जो भी हुआ था CUET BEd में, तो ये आपका शिफ्ट टू का जो कि क्वेश्चन है दोस्तों। तो यहाँ पर हम देखें तो रेलवे जोन उसका हेडक्वार्टर, तो सेंट्रल जो कि रहेगा सेंट्रल जोन का इसका जो कि हेडक्वार्टर रहेगा ये मुंबई में है। तो ए का थर्ड, तो ए का थर्ड यहाँ पर आप देख सकते हो ऑप्शन नंबर थ्री में है, क्योंकि ए का थर्ड होगा जो कि सेंट्रल का मुंबई सी एस टी। ईस्टर्न का ईस्टर्न सेंट्रल का जो कि हेडक्वार्टर होगा जो कि बी का होगा आई वी, तो हाजीपुर इसका होगा बी का आई वी। नेक्स्ट आपका रहेगा जो कि सी का सेकंड जो कि वेस्ट सेंट्रल का होगा जबलपुर होगा। एंड साउथ का जो कि यहाँ पर आपका रहेगा डी वन जो कि चेन्नई, डी का चेन्नई होगा, साउथ का चेन्नई होगा, साउथ जोन का जो कि हेडक्वार्टर होगा चेन्नई। तो यहाँ पर हम फिर और एक बार जो कि लगा दिए है ये आपका रहेगा जो कि फोटो जो कि सेवनटीन रेलवे जोन होगा, इसका जो कि हेडक्वार्टर और डिवीजन भी यहाँ पर आपका साथ है, इसको आप देख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट, सो नेक्स्ट है सीरस इचे, सेरस एक क्या है, super moon, dwarf planet, comet या फिर लूनार एक्लिप्स। तो राइट आंसर रहेगा जो कि ड्वार्फ प्लानेट जो कि होगा सीरस, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सीरस जो कि this dwarf planet is the, यहाँ पर आप देख सकते हो this dwarf planet is the largest object in the asteroid belt between Mars and Jupiter, ठीक है। सो नेक्स्ट है planning commission has been replaced by, planning commission जो कि है रिप्लेस हुआ किसके द्वारा जो कि रिप्लेस हुआ, योजना आयोग को किससे प्रतिस्थापित किया गया है। तो यहाँ पर जो कि सही आंसर रहेगा ये नीति आयोग, नीति आयोग के द्वारा जो कि प्लानिंग कमीशन को जो कि रिप्लेस किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट, सो नेक्स्ट है dash is the first organic state of India, India का जो कि फर्स्ट ऑर्गेनिक स्टेट कौन सा है, इसका राइट आंसर रहेगा जो कि सिक्किम, सिक्किम जो कि है first organic state of India. Next है पॉलिटिकल हेड, यहाँ पर हेडर है और पॉलिटिकल पार्टी जो कि यहाँ पर आपका रहेगा। तो यहाँ पर हम देखें तो बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर का जो कि पॉलिटिकल पार्टी कौन सा था, तो यहाँ पर हम देखें तो इसका सही आंसर जो कि रहेगा दोस्तों ये इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी, तो ए का होगा टू, तो ए का टू जो कि यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर टू में है। नेक्स्ट देखें तो ए के गोपालन का यहाँ पर हम देखें तो बी का थर्ड होगा जो कि communist party of India, C का जो कि फर्स्ट होगा जो कि श्यामा प्रसाद मुखर्जी भारतीय जनता जनसंघ, एंड राजगोपालचारी यहाँ पर हम देखें तो स्वतंत्र पार्टी, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर टू जो कि यहाँ पर आपका सही है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो कि बी आर अंबेडकर जो कि इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी, यहाँ पर आपका रहेगा ए के गोपालन जो कि communist party of India, Shyama Prasad Mukherjee जो कि भारतीय जनता पार्टी जो कि भारतीय जनसंघ जो कि बाद में भारतीय जनता पार्टी हो गई है, एंड यहाँ पर आपका सी राजगोपालचारी जो कि रहेंगे ये स्वतंत्र पार्टी, ठीक है। तो यहाँ पर आपका भारतीय जनसंघ होगा, ठीक है। यहाँ पर पार्टी के यहाँ पर संघ जो कि ये चेंज हो चुका है, जो कि भारतीय जनता पार्टी ये हो चुका है, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट रहेगा in India the sex ratio is work out using the formula. तो सेक्स रेशियो जो कि कैसे निकाला जाता है यहाँ पर हम देखें तो इसका जो कि सही आंसर रहेगा दोस्तों ये female population divided by male population multiply one thousand. तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर फोर जो कि यहाँ पर आपका सही होगा, female population divided by male population multiply one thousand. ठीक है, तो ऑप्शन नंबर फोर जो कि यहाँ पर आपका सही होगा। नेक्स्ट है, सो नेक्स्ट है match list one and list two. List one में है डेट्स है, लिस्ट टू में है डेज। ठीक है, तो फिफ्थ अक्टूबर यहाँ पर हम देखें तो ये आपका रहेगा ये वर्ल्ड टीचर्स डे, तो ए का होगा आई वी। तो यहाँ पर आपका option number four and one जो कि कट गया है अभी। तो नेक्स्ट हम देखें तो बी का होगा जो कि थर्ड होगा, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो वर्ल्ड ब्रेल डे होगा, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर दोनों में है। सी का यहाँ पर हम देखें तो twenty four January, twenty four January जो कि रहेगा ये इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन। ठीक है, तो यहाँ पर आपका सी का होगा सेकंड, तो यहाँ पर आपका option number one, option number three जो कि यहाँ पर आपका कट गया अभी, सी का होगा टू एंड डी का होगा वन, तो डी का वन जो कि रहेगा एट सितंबर जो कि वर्ल्ड लिटरेसी डे होगा। तो ऑप्शन नंबर टू जो कि यहाँ पर आपका सही आंसर होगा दोस्तों। ठीक है, ट्वेंटी फोर जनवरी जो कि नेशनल गर्ल चाइल्ड डे भी होता है। ठीक, नेक्स्ट।
सो फ्रेंड्स, आज का इस वीडियो में इतना ही था। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अच्छा लगा तो फ्रेंड्स वीडियो को एक लाइक कर लीजिएगा एंड आपके दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। So thank you friends, thank you for watching.